तो welcome to StudyWithConcepts. कैसे हैं सभी लोग? मेरी आवाज़ क्लियर है? एक बार कमेंट करके बताइएगा भैया, मेरी आवाज़ क्लियर है सभी लोगों को? जल्दी से एक बार कमेंट कर दो, तो फिर हम लोग आज की क्लास चालू करते हैं। <clears throat> बताइए, एक बार मैं वॉइस चेक कर लेता हूँ।
Welcome to StudyWithConcepts.
ठीक है,
मेरी आवाज़ क्लियर है?
ठीक है, सारी चीज़ें क्लियर है ना। चलो हम लोग यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं अपना Current Affairs की क्लास, जो कि September मंथ के जो Current Affairs है उसके जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट या ऐसा कह लो कि most top hundred questions, most top hundred questions. मैं हंड्रेड आपको बोल रहा हूँ बट वो, अ, एक्चुअली वो एक सौ दस, एक सौ बीस ऐसे क्वेश्चन है टोटल। क्लियर? तो मैं यहाँ आपको एक सौ दस, एक सौ बीस वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन September मंथ के करा रहा हूँ जो कि आपको एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलेंगे ये वाले क्वेश्चंस। देखो Current Affairs की अगर मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा तब भी आप लोग कर लोगे, है ना, क्योंकि उसको सिर्फ पढ़ना बस है और वो एग्जाम में हमको तुरंत रिकॉल हो जाता है, याद हो जाता है और हम ऑप्शन में टिक कर देते हैं। लेकिन इसकी क्लास लेना भी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मैं यहाँ पर आपको जो डिक्टेट करवाऊंगा वो आपके दिमाग में तुरंत यहाँ पर क्लिक होगा, है ना, और वो दिमाग में बैठ जाएगा। और मैं एक क्वेश्चन में उससे रिलेटेड तीन चार चीज़ें और बताऊंगा जो कि एग्जाम में पूछता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आ गया आपका कर्नाटक, तो मैं आपको कर्नाटक से रिलेटेड उसका, कर्नाटक से रिलेटेड मैं उसका आपको कैपिटल बताऊंगा, सीएम बताऊंगा, गवर्नर बताऊंगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आ गया जैसे कि यूनिसेफ, तो मैं जो यूनिसेफ है सबसे पहले तो मैं उसका फुल फॉर्म बताऊंगा, फिर हेडक्वार्टर बताऊंगा, हेड कौन है ये बताऊंगा, कब इस्टेब्लिश हुआ था ये बताऊंगा। तो आप देख रहे हो कि एक क्वेश्चन से मैं आपको चार पांच या तीन चार क्वेश्चंस मैं आपको बता दे रहा हूँ जो कि एग्जाम में पूछता है। क्लियर? तो ये सारी चीज़ें इसलिए हम लोग यहाँ पर Current Affairs की क्लास को स्टार्ट करी है हम लोगों ने। क्लियर? तो तीन क्लास अपनी हो चुकी है, है ना। आज अपन इसकी चौथी क्लास पढ़ रहे हैं। तो अभी तक हम लोग टोटल सिक्सटी फाइव क्वेश्चंस हम लोग कर चुके हैं। अब मैं आपको उसके आगे से बताता हूं, मतलब सिक्सटी सिक्सवा क्वेश्चन। क्लियर? हम लोग अब यहाँ पर अपना स्टार्ट करेंगे सिक्सटी सिक्स्थ क्वेश्चन। ठीक, चलो। तो जिन लोगों ने अभी तक इसके पहले की क्लासेस नहीं देखी है Current Affairs की, है ना, फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट और अपना थर्ड पार्ट, वो एक बार देख लीजिएगा, है ना। बस फिर हम लोग ये देख रहे हैं अपनी फोर्थ क्लास। तो जल्दी से एक बार अपने क्लास को शेयर कर दो, है ना, और दोस्तों में अपने क्लास को शेयर कर दो और सभी को एक बार लाइव आने को कह दो। क्लियर? चलो तो चलो भैया यहाँ पर अपन लोग स्टार्ट कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन क्या है आज की क्लास का, देखिएगा। पहला क्वेश्चन ये रहा, आप लोगों को क्वेश्चन दिख रहा है या नहीं दिख रहा क्या? एक सेकंड में इसको एक छोटा सा कर देता हूँ, है ना, मैं इसको छोटा कर देता हूँ ताकि ये क्वेश्चन आप लोगों को दिख जाए। ठीक है, पहला क्वेश्चन ये है आपकी स्क्रीन पर कि what is index, what is India's rank in 2020 human capital index HCI released by World Bank. सुनना ध्यान से, विश्व बैंक द्वारा जारी 2020 मानव पूंजी सूचकांक एचसीआई में भारत की रैंक क्या है? तो भैया यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि सबसे पहले यहाँ पर आपसे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन में ये भी पूछ सकता है कि ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स किसके द्वारा रिलीज किया गया, तो आप लोगों को तब आंसर देना है कि वर्ल्ड बैंक द्वारा रिलीज किया गया। क्या ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स, जिसमें भारत की जो रैंक है वो कितनी है, 116। क्लियर? तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो जाएगा, 116। कि भारत की जो रैंक है ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स में वो है 116। ये किसके द्वारा रिलीज की गई है ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स? तो ये की गई है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। अगर आपसे पूछा जाए कि टॉप पर कौन है, मतलब फर्स्ट रैंक किस कंट्री की है, तब आपका आंसर यहाँ पर होगा सिंगापुर। तब आपका यहाँ पर आंसर क्या होगा सर, सिंगापुर। क्या इतनी चीज़ मेरी क्लियर है? तो यहाँ पर आपसे फर्स्ट भी पूछ सकता है कि ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स HCI में जो कि वर्ल्ड बैंक द्वारा जारी की गई, इसमें फर्स्ट रैंक किसकी है, तो आपका आंसर होगा सिंगापुर। अगर आपसे इंडिया का पूछा है तो 116। क्लियर है? आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्या क्वेश्चन है भैया कि Ashok Gasti who passed away recently is the is the present Rajya Sabha MP from which state, मतलब member of parliament from which state. Ashok Gasti जिनका हाल ही में निधन हो गया, वर्तमान राज्यसभा सांसद किस राज्य से हैं? कर्नाटक, केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु। बताओ, ये चारों जो स्टेट्स दिए हैं इनकी हम पहले ही बातें कर चुके हैं पह, इसके पहले वाली क्लासेस में। तो इसका आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भैया? कर्नाटक। क्लियर? अशोक गस्ती जो है, जो रिसेंटली रिसेंटली जो एक्सपायर हो चुके हैं, वो कौन से राज्यसभा सांसद किस राज्य से हैं? तो वो है सर कर्नाटक, है ना, कर्नाटक के वो एमपी थे। क्लियर हो गया? चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, ये कर्नाटक का मैं आपको कैपिटल, सीएम, गवर्नर इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ, है ना, अपनी थर्ड पार्ट की क्लास में कर्नाटक से रिलेटेड एक क्वेश्चन था तो मैं वहाँ पर आपको बता चुका हूँ। अगला ये क्वेश्चन है कि PM Modi inaugurated Kosi rail mega bridge at which state. PM Modi ने किस राज्य में कोसी रेल, बहुत इंपॉर्टेंट है, पीएम से रिलेटेड जितने भी इनॉग्रेशन होते हैं जिसमें जो इनॉग्रेट पीएम करते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है।
आपके Current Affairs में। क्लियर? जैसे कि ये क्वेश्चन कि भैया पीएम मोदी ने किस राज्य में कोसी रेल मेगा ब्रिज का उद्घाटन किया है, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा Bihar. Clear? PM Modi inaugurated Kosi rail mega bridge at which state, तो आपका आंसर है बिहार। क्लियर? अब बिहार के हम लोगों ने अभी तक बात नहीं करी है, तो मैं आप लोगों को बिहार से रिलेटेड क्वेश्चन बता देता हूँ और क्या-क्या है। क्वेश्चन आपसे पूछता है कि जैसे कि बिहार का कैपिटल क्या है, तो हम सभी लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए क्या, पटना। मैंने आपसे पूछा है कि बिहार के सीएम कौन है, तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए नीतीश कुमार। यहाँ पर अगर मैंने आपसे पूछा है कि प-, बिहार के गवर्नर कौन है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि, अ, फागू चौहान। क्लियर? यहाँ पर आप लोगों को पता होना चाहिए कि कौन है, फागू चौहान है बिहार के गवर्नर। क्लियर हो गया? तो ये सारी चीज़ें आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो क्वेश्चन अगर ऐसा आ गया जो कि आपके किसी ना किसी के एग्जाम के शिफ्ट में आपको देखने को मिलेगा, कोसी रेल मेगा ब्रिज कहाँ पर इनॉग्रेट किया गया पीएम मोदी के द्वारा, तो बिहार में। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्या क्वेश्चन है? Minister of state MOS for civil aviation Hardeep Singh Puri has inaugurated India's first general aviation terminal at which airport? नागरिक उड्डयन राज्य मंत्री एमओएस हरदीप सिंह पुरी ने भारत के पहले जनरल का उद्घाटन किया किस एयरपोर्ट पर? एविएशन टर्मिनल, अच्छा मतलब किस एयरपोर्ट पर किया ऐसा बताना है। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है जिसमें से आपका करेक्ट आंसर है। देखो जितने भी लोग लाइव देखेंगे क्लास में सभी लोग कमेंट बिल्कुल कर सकते हैं कि कौन सा इसका आंसर होगा। तो बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। क्लियर हो गया, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट में उद्घाटन किया गया। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, अगला question, who has been additional charge as the Minister of Food Processing Industries, uh, Industries Harsimrat Kaur Badal resigned recently. बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने हाल ही में इस्तीफा दिया के रूप में किसे अतिरिक्त प्रभार दिया गया? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भैया? नरेंद्र सिंह तोमर। क्या इतनी चीजें क्लियर है? अगर मैं यहाँ पर आपसे पूछूँ कि नरेंद्र सिंह तोमर जी को कौन सा एक एडिशनल चार्ज दिया गया है, तो वो है आपका फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री, जैसा कि इस क्वेश्चन में लिखा है। क्या? Food processing industry. अगर मैं आपसे पूछूँ कि नरेंद्र सिंह तोमर कौन से उसके मिनिस्टर हैं, ठीक, इसके अलावा फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के अलावा और किस किस डिपार्टमेंट के ये मिनिस्टर हैं, तब आपका आंसर क्या होगा? तो ये मिनिस्टर हैं किसके? एग्रीकल्चर एंड फार्मर वेलफेयर। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ये मिनिस्टर हैं minister of agriculture and farmers welfare, ठीक। और एक और के मिनिस्टर हैं ये किसके? Minister of rural and development, minister of rural and development, clear. तो इस चीज को ध्यान रखिएगा कि minister of food processing industry का जो एडिशनल चार्ज है वो नरेंद्र सिंह तोमर को दिया गया है, जो कि minister of agriculture and farmer welfare हैं और साथ ही साथ minister of rural and development भी हैं। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा सर आपकी स्क्रीन पर, बताओ इसका आंसर बताइए क्या दे रखा है यहाँ पर, बताओ क्या होगा। A promised land is the memoir of whom, एक वादा भूमि किसका संस्मरण है, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। ए प्रॉमिस्ड लैंड, बताओ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लियर ना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं यहाँ लिख देता हूँ वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। बताइए तो बिल्कुल यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है आपका क्या, बराक ओबामा, क्लियर। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, Barack Obama. A promised land is the memoir of whom, तो आंसर है आपका बराक ओबामा। आगे बढ़ते हैं, which edition of international equal pay day was observed on September 18 2020, 2020। 18 September 2020 को अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस का कौन सा संस्करण मनाया गया? एडिशन पूछा है, है ना, तो आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि इंटरनेशनल इक्वल पे डे, ठीक है ना, इंटरनेशनल इक्वल पे डे कब मनाया जाता है, तो आपका आंसर होगा 18 September 2020। अच्छा, अब पूछा गया है कि ये जो इस साल जो 18 September 2020 को इंटरनेशनल इक्वल पे डे मनाया गया था, ये कौन सा एडिशन है, कौन सा संस्करण है, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा सर, यहाँ पर आपका आंसर होगा पहला, ये फर्स्ट एडिशन ही था जो अभी बनाया गया था September 18 2020 को, इंटरनेशनल इक्वल पे डे। तो अब ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन चुका है क्योंकि ये अब इंटरनेशनल इक्वल पे डे आने वाले एग्जाम्स में आपसे पूछा जाएगा। क्लियर। क्लास अगर थोड़ी बहुत भी अगर लैग होगी, बफरिंग होगी या वॉइस क्लियर नहीं होगी तो मुझे एक बार कमेंट करके बताइएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन इसको बताओ क्या दे रखा है यहाँ पर। According to the estimation of finance ministry, what will be the growth in nominal GDP of India in financial year twenty-two, 2021 to 2022? बताओ क्या होगा सर इस क्वेश्चन का आंसर, बताइए।
क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। क्या बोला है क्वेश्चन में? वित्त मंत्रालय के आकलन के अनुसार वित्त वर्ष ये ये में भारत का नाममात्र जीडीपी में क्या वृद्धि होगी? तो आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? 19 परसेंट। कितने की वृद्धि? 19 परसेंट। क्लियर? जीडीपी में कितनी वृद्धि होगी? 19 परसेंट। आगे बढ़ते हैं। Which is first state in India. देखो ये सारे क्वेश्चन की आपको पीडीएफ telegram channel पर मिल जाएगी, है ना। तो telegram channel अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप लोग बिल्कुल telegram channel ज्वाइन कर लीजिएगा। telegram channel की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। क्लियर? ये अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which is first state in India to come up with policies on ethical AI, blockchain and cyber security. नैतिक एआई, ब्लॉकचेन और साइबर सुरक्षा पर नीतियों के साथ आने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा सर? तमिलनाडु। क्लियर हो गया सभी लोगों को? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। तमिलनाडु से रिलेटेड मैंने आपको कैपिटल, सीएम, गवर्नर सब बता चुका हूँ इसके प्रीवियस क्लासेस में। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। Which bank has set up a new vertical called Emerging Entrepreneurs Business EEB? किस बैंक ने उभरते उद्यमी व्यवसाय ईईबी नामक एक नई ऊर्ध्वाधर स्थापित की है? बताओ कौन सा बैंक है वो, बताइए। तो बिल्कुल यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बंधन Bank. आप लोगों को सिर्फ इस बंधन Bank से रिलेटेड सिर्फ एक ये चीज़ बस याद रखनी है कि बंधन Bank का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। तो बिल्कुल सर बंधन Bank का जो हेडक्वार्टर है वो है कोलकाता में। क्लियर? इस चीज़ को ध्यान रखेगा, एग्जाम में बिल्कुल क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। क्लियर? दोबारा एक बार मैं क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूँ। Which bank has set up a new vertical called emerging entrepreneurs business EEB? तो आपका बंधन Bank है। बंधन Bank का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो वो है कोलकाता। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। Amitabh Ghosh was the dash governor of Reserve Bank of India. Amitabh Ghosh भारतीय रिजर्व Bank के डैश गवर्नर थे। अमिताभ घोष भारतीय रिजर्व Bank आरबीआई के डैश गवर्नर थे, बताओ कौन से नंबर के? तो बिल्कुल यहाँ पर सिक्सटीन्थ नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका सिक्सटीन्थ। क्लियर हो गया? ठीक है, क्लियर हो गया। ठीक, चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें। बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सेकेंड। हम्म, यहाँ तक चीज़ें क्लियर है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर। <clears throat> मैं सभी के यहाँ पर कमेंट का वेट कर रहा हूँ, आप लोग आंसर बताओ।
आया किसी का आंसर? चलो देखो समझो। Pantanal region, the largest tropical wetland in the world, is located at which country? अच्छा हाँ, एक जो इसके पहले जो क्वेश्चन था अपना कि अमिताभ घोष सिक्सटीन्थ नंबर के हैं, तो अभी जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं कि प्रेजेंट में कौन है, शक्तिकांत दास, तो वो कौन से नंबर के हैं, तो वो है आपके ट्वेंटी फिफ्थ, ठीक है ना, ट्वेंटी फिफ्थ, क्लियर। अच्छा, तो इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखिएगा, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि प्रेजेंट आरबीआई गवर्नर कौन है, तो आपका आंसर क्या रहेगा, शक्तिकांत दास। हाँ, ये वाला क्वेश्चन क्या था कि पंतनलाल क्षेत्र विश्व का सबसे बड़ा उष्ण, उष्, उष्णकटिबंध, उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि किस देश में स्थित है? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ब्राज़ील। क्लियर। ब्राज़ील से अगर मैं आपको रिलेटेड क्वेश्चन बताऊं तो ब्राज़ील का जो कैपिटल है वो है आपका क्या, ब्रासीलिया। और अगर मैं इसके करेंसी की बात करूं तो वो है रियाल। तो ये दोनों ध्यान रखिएगा भैया, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से बनता है। क्लियर हो गया सभी लोगों को कि ब्राज़ील का जो कैपिटल है वो है ब्रासीलिया और जो करेंसी है वो है रियाल। ठीक है, एक बार मैं दोबारा इस क्वेश्चन को रिपीट कर रहा हूँ कि पन, Pantanal region the largest tropical wetland in the world is located at which country, तो आपका आंसर होगा ब्राज़ील। ब्राज़ील को सांपों का देश भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, सांपों का देश। क्लियर। अगर आपसे क्वेश्चन में ऐसा पूछ लिया जाए कि भैया बताओ कि सांपों का देश किसे कहा जाता है, तो आपका आंसर क्या होगा, ब्राज़ील। क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। Mustafa Adeeb has been resigned from the post of PM of which state? Very very important question, क्योंकि ये जो न्यूज़ है काफ़ी, मतलब जिस कंट्री से रिलेटेड ये है, मुस्तफ़ा अदीब जी जिस कंट्री से रिलेटेड है वो काफ़ी न्यूज़ में चली थी, वो कंट्री से रिलेटेड बातें। क्लियर। तो इसलिए आप लोग इस क्वेश्चन को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहो, क्योंकि एग्जाम में पूछ सकता है। तो जो Mustafa Adeeb has been resigned from the post of prime minister of which country, तो भैया यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा क्या, लेबनान। क्लियर हो गया। लेबनान का कैपिटल और करेंसी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम के किसी ना किसी के शिफ्ट में ज़रूर देखने को मिलेगा ये क्वेश्चन, क्योंकि अभी रिसेंट की बात है। तो लेबनान का अगर मैं यहाँ पर अगर आपसे कैपिटल पूछ लूँ तो यहाँ पर कैपिटल क्या है, बीरूट।
क्लियर? ठीक है, अगर मैं यहाँ पर आपसे करेंसी पूछ लूँ तो वो क्या हो जाएगी, इसकी करेंसी क्या हो जाएगी, तो इसकी करेंसी है लेबनीज पाउंड। ठीक है, लेबनीज पाउंड इसकी क्या है, करेंसी है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, कैपिटल करेंसी दोनों याद रखना। क्लियर? लेबनान की एग्जाम में बिल्कुल पूछ सकता है। और मुस्तफ़ा अदीब जो रिसेंटली जिन्होंने रिजाइन दिया कौन सी कंट्री के थे, लेबनान। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन है कि RBI has introduced positive pay system for cheque truncation, sorry truncation system CTS, cheque truncation system CTS about dash from January एक 2021। भारतीय रिजर्व Bank आरबीआई ने 1 जनवरी 2021 से डैश के ऊपर चेक ट्रांजैक्शन सिस्टम सीटीएस के लिए सकारात्मक वेतन प्रणाली की शुरुआत की है। क्या होगा यहाँ पर इसका आंसर भैया? फिफ्टी थाउजेंड। क्लियर? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? फिफ्टी थाउजेंड। आगे बढ़ते हैं। वैसे ये वाला जो क्वेश्चन था Bank वालों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Name the person who has been roped by RBI for the customer awareness campaign. उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे ग्राहक जागरूकता अभियान के लिए भारतीय रिजर्व Bank द्वारा रोपित किया गया है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा भैया? अमिताभ बच्चन। क्लियर? यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? अमिताभ बच्चन, है ना। अभी आप लोग देख रहे होंगे कि अभी चैनल में अपना सोनी में क्या आ रहा है, केबीसी आ रहा है, तो उसमें अमिताभ बच्चन जी बिल्कुल आरबीआई से रिलेटेड जो बातें हैं वो बिल्कुल कह रहे हैं, है ना, कि किसी को भी अपना ओटीपी वगैरह ना दीजिए, ये वो, है ना। तो जो आरबीआई की जो गाइडलाइंस है उसको फॉलो करते हुए वो सारी चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर बता रहे हैं। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्या है? Which bank has launched, which bank has launched India's first warehouse commodity finance app. किस Bank ने भारत का पहला गोदाम कमोडिटी फाइनेंस ऐप लॉन्च किया? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भैया? H D F C bank. Clear हो गया सभी लोगों को? Which bank has launched India's first, देखना क्वेश्चन आएगा, ये बिल्कुल क्वेश्चन आएगा कि कौन से Bank ने, इंडिया के कौन से Bank ने warehouse commodity finance app launch किया है। तो आपका आंसर क्या होगा? H D F C. H D F C में आपको यहाँ पर दो चीज़ ध्यान में रखनी है जो एग्जाम में बहुत बार पूछ चुका है। पहला तो हेडक्वार्टर जो कि मुंबई में है, है ना, एच डी एफ सी का हेडक्वार्टर मुंबई में है, और इसके जो एम डी हैं वो कौन है? आदित्य पुरी जी, है ना, आदित्य पुरी जी। तो बिल्कुल ये एग्जाम में पूछा जा चुका है और आने वाले एग्जाम में भी पूछा जाएगा। क्लियर हो गया सभी लोगों को? ठीक है, हेडक्वार्टर है मुंबई और एमडी है कौन? आदित्य पुरी जी। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एच डी एफ सी ने क्या लॉन्च किया है? तो उन्होंने किया है warehouse commodity finance app. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? Reserve Bank of India has approved three member committee headed by Meeta Makhan to function as the ad interim MD and CEO of which bank. भारतीय रिजर्व Bank ने मीता मखान की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय समिति को किस बैंक के विज्ञापन अंतरिम एमडी और सीईओ के रूप में कार्य करने की मंजूरी दी है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लक्ष्मी विलास Bank. क्लियर हो गया सभी लोगों को? इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा sir? Lakshmi Vilas bank. Lakshmi Vilas bank के लिए मीता मखान, मीता मखान वाली तीन सदस्य समिति को Bank के विज्ञापन अंतरिम एमडी और सीईओ के रूप में कार्य करने की मंजूरी दी है। क्लियर? लक्ष्मी विलास Bank. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि medical council of India MCI has been officially renamed as National Medical Commission. Medical Council of India has been officially renamed as National Medical Commission NMC recently. Who is the first chairman of NMC? Medical Council of India most important question है, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपके एग्जाम के किसी न किसी के शिफ्ट में क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। Medical council of India MCI को हाल ही में आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी का नाम दिया गया है। एनएमसी के प्रथम अध्यक्ष कौन है बताइए? एनएमसी, हाँ जी एस पटेल जी, बिल्कुल, good evening, good evening S Patel ji. बताइए इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर क्या होगा बताओ। Medical council of India MCI को हाल ही में आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी का नाम दिया गया है। एनएमसी के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो बिल्कुल यहाँ पर ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? सुरेश चंद्र शर्मा। क्लियर? सुरेश चंद्र शर्मा जी हैं, ये फर्स्ट चेयरमैन बने हैं एनएमसी के। एनएमसी मतलब national medical commission. National medical commission का पहले नाम क्या था? मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखो। Which company, which company has launched campaign named contactless connections? Contactless connection नाम का जो कैंपेन है ये किस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बस कॉन्टैक्ट लेंस कनेक्शन अगर याद रखोगे तो Bank का नाम याद आ जाएगा आपका। यहाँ पर क्या हो जाएगा सर? बिल्कुल एसबीआई कार्ड। क्लियर? अब आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि एसबीआई कार्ड के एमडी एंड सीईओ कौन है। एसबीआई कार्ड के एमडी एंड सीईओ कौन है ये मैं बता चुका हूँ, बट आप लोगों को दोबारा इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है एसबीआई कार्ड के एमडी एंड सीईओ कौन है। बिल्कुल यहाँ पर एस पटेल जी का बिल्कुल इसका पहले वाला क्वेश्चन बिल्कुल सही है, सुरेश चंद्र शर्मा जी, ठीक है ना। हाँ, इस क्वेश्चन का आप लोगों को आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में। चलो आगे बढ़ते हैं।
Who among, clear ना, who among the following has won the AIFF Women's Footballer of the Year Award 2019-20? Gurpreet Singh Sandhu won Men's Player of the Year Award 2019-20। निम्नलिखित में से किसने वर्ष 2019-2020 का एक AIFF महिला फुटबॉलर जीता है? गुरप्रीत सिंह संधू ने वर्ष 2019-20 के पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार जीता है। क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर? अब देखो, अब मुझे ये तो पता चल गया कि गुरप्रीत सिंह संधू ने मेंस प्लेयर है ना, मेंस प्लेयर 2019-20 जीता है। चलो ये तो मुझे याद हो गया। अब मुझे सेम उसी में आपको वुमन का बताना है, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? संजू यादव। क्लियर हो गया सभी लोगों को, Sanju Yadav is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, next question, Which country hosted the virtual ministerial round table dialogue on biodiversity beyond 2020? Prakash Javadekar represented India. किस देश ने 2020 तक जैव विविधता से परे आभासी मंत्री स्तरीय गोलमेज वार्ता की मेजबानी की? प्रकाश जावड़ेकर ने भारत का प्रतिनिधित्व किया। बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? तो बिल्कुल कौन सी कंट्री ने होस्ट किया था वर्चुअली? तो वो किया था चाइना ने। क्लियर हो गया, किसने किया था? चाइना ने। चाइना की अगर मैं आपसे बात करूं तो चाइना का जो कैपिटल है वो यहाँ पर आपको सभी लोगों को पता होगा क्या है, बीजिंग। क्लियर, बीजिंग। अगर मैं यहाँ पर आपसे करेंसी की बात करूँ तो करेंसी यहाँ पर क्या हो जाएगी? युआन। अरे क्लियर हो गया क्या? ठीक है, तो हमें यहाँ पर कैपिटल और करेंसी पर भी ध्यान देना है। क्लियर हो गया, यहाँ पर क्या आंसर होगा? चाइना यहाँ पर आंसर होगा विजेंद्र जी, जापान नहीं होगा। ठीक है, कौन सी कंट्री ने यहाँ पर होस्ट किया था मिनिस्ट्रियल राउंड टेबल डायलॉग? तो आपका आंसर है चाइना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखिएगा, which state has won UN Interagency Task Force UNIATF Award 2020 for its contribution towards the SDG, SDGs related to the non-communicable diseases? गैर संचारी रोगों से संबंधित एसडीजी के प्रति अपने योगदान के लिए किस राज्य ने संयुक्त राष्ट्र अंतर टास्क फोर्स UNIATF पुरस्कार 2020 जीता है? क्लियर है? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? केरला। ठीक है, केरला। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है कि Fed Cup which was renamed as the Billie Jean King Cup is the women's world cup of which sport. Fed Cup जिसका नाम बदलकर Jean Billie Jean King Cup रखा गया, महिलाओं के विश्व कप किस खेल के लिए है, बताओ। तो ये तो बहुत इजी, इजी क्वेश्चन है। जैसे ही मैंने यहाँ पर देखा फेड कप, तो फेड कप से यहाँ पर मुझे पता चल जाएगा कि फेड कप जो है वो तो टेनिस का है, तो ऑप्शन सेकंड हो जाएगा यहाँ से करेक्ट। क्लियर हो गया सभी लोगों को, ठीक है। Australia's Dean Jones who passed away recently is associated with which sport? Australia के डीन जोन्स का निधन हाल ही में किस खेल से जुड़ा है? आंसर बताओ यहाँ पर क्या होगा, हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट, टेनिस या फिर रग्बी। कमेंट करके बताइए क्या आंसर होगा इसका, बताओ जल्दी, बताओ जल्दी क्या आंसर होगा, बताइए। हाँ, क्या कह रहे हो कि इसका क्या है, रेनमिनबी है। देखो दोनों सेम है आपका, है ना, दोनों यहाँ पर आपका सेम है, रेनमिनबी और युआन, ठीक है। यहाँ पर आप इसको रेनमिनबी भी बोल सकते हो, ऑफिशियली यहाँ पर क्या है रेनमिनबी, ऐसा भी बिल्कुल कह सकते हो, ठीक है। ऑफिशियली ये क्या है, रेनमिनबी भी है, तो इसको मैं यहाँ पर युआन की जगह रेनमिनबी भी मैं कह सकता हूँ। क्लियर। तो यहाँ पर आपको क्या हो जाएगा, रेनमिनबी, युआन एंड रेनमिनबी, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या था, हाँ तो इसका यहाँ पर आपको करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, क्रिकेट, ठीक है। ऑस्ट्रेलियाज डीन जोन्स जो हैं, है ना, ऑस्ट्रेलिया के हैं कौन, डीन जोन्स, जो कि अभी हाल ही में एक्सपायर हो चुके हैं, तो वो कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड थे, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा सर, क्रिकेट। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन एसपी बाल सुब्रमण्यम। देखो ये क्वेश्चन इजी है और ये तो सभी लोगों को यहाँ पर पता होगा कि एसपी बाल सुब्रमण्यम जो हाल ही में एक प्रसिद्ध डैश हैं, बताओ, है ना, अम, ये अभी हाल ही में क्या हो चुके हैं, एक्सपायर हो चुके हैं, है ना, इनका निधन हो चुका है, तो बताइए ये कौन थे। तो ये तो सभी लोगों को पता होगा कि ये कौन थे, सिंगर। क्लियर। तो ऑप्शन थ्री यहाँ से हो जाएगा, ब-, एस पी बाल सुब्रमण्यम जी। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है कि which bank, which bank has launched the first of its kind digital facility named Safe Pay। जहां पर भी मैं क्वेश्चन में सेफ पे देख लूंगा मुझे याद आ जाना चाहिए।
जिस भी जगह मैंने, जिस भी क्वेश्चन में मैंने सेफ पे देख लिया, मुझे याद आ जाना चाहिए क्या है ये। क्लियर? तो क्वेश्चन क्या है, ध्यान से समझना कि which bank has launched first its kind digital facility named Safe Pay for contactless debit card based payment. किस Bank, किस Bank ने संपर्क रहित डेबिट कार्ड आधारित भुगतान के लिए सेफ पे नाम की अपनी तरह की पहली डिजिटल सुविधा शुरू की? तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा? I I D F C first bank. Clear? I D F C first bank. जहां पर भी मुझे यहाँ पर सेफ पे दिख गया तो समझ जाना सेफ पे तो वही है जो कि I D F C first bank ने इसको लॉन्च किया था, सेफ पे। क्लियर? मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ I D F C first bank safe pay. ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, इसलिए मैंने इसको अलग-अलग तरीके से आपको याद करवाने की कोशिश की। अगला क्वेश्चन ये क्या है? The Krishi Bhavan located in which state has won the tenth annual A Z awards दो हज़ार उन्नीस, sorry, दो हज़ार बीस as people's choice winner under the category social good. किस राज्य में स्थित कृषि भवन ने दसवें वार्षिक, दसवें वार्षिक ए जेड अवार्ड्स 2020 को सामाजिक अच्छाई के तहत पीपल्स चॉइस विजेता के रूप में जीता है? पीपल्स चॉइस विजेता, पीपल्स चॉइस विनर। एग्जाम में बिल्कुल ये वाला क्वेश्चन आपको किसी न किसी के शिफ्ट में देखने को मिलेगा, पीपल चॉइस विनर 2020 से रिलेटेड। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है भैया? उड़ीसा। क्लियर? इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसा। उड़ीसा का आप सभी लोगों को यहाँ पर कैपिटल पता होना चाहिए, भुवनेश्वर। क्लियर? अगर मैं यहाँ पर आपसे सीएम की बात करूं तो ये भी पता होना चाहिए, नवीन पटनायक जी। नवीन पटनायक जी। अगर मैं यहाँ से आपके, अम, किसकी, अम, ग-, गवर्नर की अगर मैं बात करूं तो ग-, गवर्नर का भी नाम पता होना चाहिए। उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल जी। क्लियर हो गया क्या? गणेशी लाल जी। क्लियर है सभी लोगों को? तो ये क्वेश्चन बिल्कुल एग्जाम में पूछा जाएगा, जहां पर भी आपको पीपल्स चॉइस विनर देखने को मिल जाए, जहां पर भी आपको बिल्कुल, जहां पर भी आपको पीपल्स चॉइस विनर देखने को मिल जाए तो यहां पर आपका क्या है आंसर? उड़ीसा। ठीक है, जिसके यहां पर आ, जो कैपिटल है वो है भुवनेश्वर, जिसके सीएम है वो क्या है? जिसके सीएम है वो है नवीन पटनायक जी, और आ, जो गवर्नर है वो कौन है? गणेशी लाल जी। क्या यहाँ तक चीज़ें क्लियर है? क्या यहाँ तक चीज़ें क्लियर है? बताओ, क्लियर हो गया? कमेंट करिए।
हाँ, क्या पूछ रहे हो यहाँ पर कि आईडीएफसी का फुल फॉर्म क्या है? तो बिल्कुल यहाँ पर, अम, किसने पूछा? बिल्कुल यहाँ पर एस पटेल जी, यहाँ पर आपका आईडीएफसी का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है infrastructure development finance company. Clear हो गया? आईडीएफसी का यहाँ पर फुल फॉर्म क्या है आपका? Infrastructure development finance company. Clear है क्या? जल्दी से एक बार मुझे कमेंट करके बताओ क्या इतनी चीज़ें क्लियर है, जल्दी बताइए, जल्दी बताओ। ठीक है, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले। चलो अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, इसका आंसर बताओ, इसका आंसर बताइए, इसका आंसर क्या है? Suresh Angadi who passed away recently was the minister of state of which portfolio? ठीक है, सुरेश अंगाड़ी का हाल ही में निधन हो गया, वह किस राज्य के मंत्री थे? बताओ, बताओ। तो बिल्कुल, अम, वह किस राज्य के मंत्री थे, किस राज्य के मंत्री थे बोल रहे तो है ना, यहाँ ऑप्शन तो हम्म, चलो ठीक है, इसको भी रहने दो, इसको मैं नेक्स्ट क्लास में आपको सही करके करवा दूंगा। ये वाला क्वेश्चन देख लो, ये क्या है? आ, ये तो यहाँ तो आंसर दिया गया है, एक बार देख लो इसको कि who has won the golden pen of freedom award of WAN IFRA 2020। WAN IFRA 2020 के स्वतंत्रता संग्राम का गोल्डन पेन किसने जीता? तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा सर, जीनेत बेडोया। ये क्वेश्चन आपके, ये क्वेश्चन आपके बिल्कुल एसएससी में पूछने लायक क्वेश्चन है, है ना, ये आपके बिल्कुल एसएससी में पूछने लायक क्वेश्चन है ये वाला। क्या नाम है इसका? Who has won the golden pen of freedom award of WAN IFRA 2020? Answer क्या है आपका? जीनेत बेडोया। क्लियर हो गया सभी लोगों को? इतनी चीजें क्लियर है? कमेंट करके बताइए। ठीक है, चलो तो अभी के लिए अपन लोग इतना रखते हैं, है ना, आज अपन लोग इतना रखते हैं बिल्कुल, क्योंकि अब अपनी अगली क्लास के भी टाइम हो रहा है, साढ़े सात बजे अपनी अगली क्लास है। तो एक बार मैं यहाँ पर आप लोगों को बता देता हूँ कि September मंथ के अभी तक अपन लोगों ने चार पार्ट अपन कर चुके हैं। मैं यहाँ पर आपको टोटल 110 से लेके 120 क्वेश्चन मैं यहाँ पर आपको करवाऊंगा September मंथ के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लियर? ठीक है, चलो अभी अपनी साढ़े सात बजे क्लास है एनटीपीसी वालों के लिए, ग्रुप डी वालों के लिए, है ना, Railway एनटीपीसी और Railway ग्रुप डी वालों के लिए अपनी साढ़े सात बजे क्लास है मैथ्स की, जिसमें अभी हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, एवरेज पढ़ रहे हैं। क्लियर? बहुत सारे टॉपिक्स हम लोग यहाँ पर पढ़ चुके हैं। एवरेज का आज अपन लोग सेकंड पार्ट देखेंगे और आज अपना एवरेज भी कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर? फिर कल अपन लोग परसेंटेज स्टार्ट करेंगे। परसेंटेज देखना, ध्यान से समझना, अगर आप लोगों ने रेशियो एंड प्रोपोर्शन अगर मुझसे अच्छे से पढ़ा है तो परसेंटेज बन जाएगा। अगर परसेंटेज अगर मुझसे अच्छे से पढ़ लोगे तो प्रॉफिट एंड लॉस बन जाएगा। अगर प्रॉफिट एंड लॉस अच्छे से पढ़ लोगे तो सी I S I बन जाएगा। ठीक है, ये चारों जो टॉपिक है वो लिंक्ड अप है। वो लिंक्ड अप कैसे है कल मैं आप लोगों को क्लास में जब मैं प्रॉफिट जब मैं परसेंटेज बताऊंगा तब मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि ये चारों लिंक्ड अप कैसे थे।
क्लियर हो गया सभी लोगों को? तो कल अपन फिर वहाँ पर परसेंटेज स्टार्ट करेंगे, लेकिन आज अभी अपन शाम में एवरेज पढ़ेंगे। क्लियर? तो साढ़े सात बजे सभी लोग क्लास में आ जाइएगा, ठीक? बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, अपनी अगली क्लास जो है वो मैथ्स की है, एवरेज की, सेकंड पार्ट अपन अभी पढ़ेंगे। और इसके जो क्लास की जो लिंक है वो मैंने आप लोगों को telegram channel पर दे चुका हूँ, तो telegram channel की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी, ठीक है ना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram channel की लिंक है, वहाँ से ज्वाइन हो जाओ। वहाँ पर आपको डेली Current Affairs भी मिल रहा है, पीडीएफ वगैरह सारी चीज़ें वहाँ पर आप लोगों को मिल रही है। क्लियर? ठीक है, चलो तो अभी के लिए अपन लोग इतना रखते हैं। किसी को कहीं पर भी डाउट है तो बताओ। अगर क्लास अच्छी लगी होगी भैया तो बिल्कुल क्लास को लाइक करिएगा। अगर ये अपनी आज की क्लास अगर अच्छी लगी होगी तो बिल्कुल लाइक करिएगा, क्लास को शेयर करिएगा, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग क्या कि चैनल को शेयर करो, है ना, चैनल को आप लोग शेयर करो। अपना नया चैनल है तो बिल्कुल आप लोग बिल्कुल शेयर करिए अच्छे से, ठीक है। बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल जितना भी यहाँ पर मैं क्लासेस पढ़ा ले रहा हूँ वो बिल्कुल बेसिक से ले रहा हूँ। क्लियर हो गया? बिल्कुल, आप अगर कल की क्लास देख लोगे एस पटेल जी एवरेज की, तो वो मैंने बिल्कुल बेसिक से बताई है। तो जब तक अब साढ़े सात बजे क्लास है, आधा घंटा आप कल की क्लास देख लो और फिर आज की क्लास में आओ, देखना जो अपन ने कल जो अपन ने पढ़ा है उसी से रिलेटेड अपन आज क्वेश्चंस करेंगे और सारे क्वेश्चंस आपके बिल्कुल सही होंगे। क्लियर हो गया क्या सभी लोगों को? ठीक है, तो चलो अभी के लिए अपन लोग इतना रखते हैं, मिलते हैं साढ़े सात बजे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और telegram channel सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। चलो बाय बाय, टेक केयर।